अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही जूसी और मज़ेदार से चिकन Hariyali Kebab की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको आप हरे मसाले के कबाब भी कह सकते हैं, जो बहुत आसानी से घर पर बनकर तैयार होते हैं और बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो चलें ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए। तो चलें ये मज़ेदार सी कबाब की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। मज़ेदार से चिकन Hariyali Kebab बनाने के लिए यहाँ मैंने 350 ग्राम्स बोनलेस चिकन ली है, जिसको मैंने अच्छी तरह से वॉश करके रख लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह चिकन का कीमा भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको पीस लेंगे, जिसके लिए यहाँ मैंने ग्राइंडिंग जार लिया है। इसके अंदर हम हाफ़ कप पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे। एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च ली है मैंने, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है, इसको ऐड करेंगे। दो से तीन हरी मिर्चें ऐड करेंगे। चार हम इसके अंदर बादाम ऐड करेंगे। आप बादाम की जगह काजू भी ऐड कर सकते हैं। हाफ़ कप हम इसके अंदर हरा धनिया ऐड करेंगे।
अब हम इसको कवर करेंगे और अच्छी तरह से इसको पीस लेंगे।
अब यहाँ मैंने हरे मसाले को अच्छी तरह से पीस लिया है। अब हम इसके अंदर चिकन ऐड करेंगे। चिकन ऐड करने के बाद इसको कवर करेंगे और एक दफ़ा फिर अच्छी तरह से इसको पीस लेंगे। अब यहाँ देखिए कीमा और मसाला आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो गए। एक स्मूथ सा मिक्सचर बनकर तैयार हो गया है। हमें इसको इतना ही पीसना है। अब हम इसके अंदर कुछ पाउडर मसाले शामिल करेंगे। वन एंड हाफ टी स्पून लहसुन का पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। वन टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे। वन टीस्पून पेपरिका पाउडर ऐड करेंगे। वन फोर टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे। वन एंड हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। One teaspoon chicken powder add करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप इसको ऐड नहीं करना चाहते तो स्किप कर दीजिएगा। थ्री टेबल स्पून हम इसके अंदर ब्रेड क्रम्स ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद अगेन इसको कवर करेंगे और एक दफ़ा इन चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कबाब का मिक्सचर अच्छी तरह से पिसकर तैयार हो गया है। सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। हम इसको एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे और एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। फिर हम इससे कबाब बनाना स्टार्ट करेंगे। कबाब का मिक्सचर अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब हम इससे कबाब बनाना स्टार्ट करेंगे। हाथों को ऑयल की मदद से ग्रीस कर लेंगे ताकि ये हाथों पे चिपके नहीं। इसको इस तरह से ओवल शेप देंगे, फिर हथेली के बीच में रख के इसको प्रेस करेंगे। अब हम इसके ऊपर कट्स लगा लेंगे। किसी भी नाइफ़ या स्पून की मदद से आप इस पर इस तरह से कट्स लगा लीजिए।
इस तरह ही देखने में भी बहुत खूबसूरत लगेंगे। अब इसी तरह बाकी सारे कबाब बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ मैंने सारे कबाब बनाकर तैयार कर लिए हैं। इतने मिक्सचर से यहाँ मैंने आठ कबाब बनाकर तैयार किए हैं। अगर आप छोटे कबाब बनाएंगे तो दस से बारह भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलें अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ मैंने एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल हल्का सा गर्म हो गया है। अब हम इसके अंदर कबाब ऐड करेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इनको शैलो फ्राई करेंगे। जब एक तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। कबाबों को फ्राई होते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। देखिए कितना खूबसूरत सा गोल्डन कलर आया है। यहाँ मैंने सारे kebabs की साइड चेंज कर दी है। अब दूसरी तरफ से भी हम इसको तीन से चार मिनट कुक करेंगे। कबाबों को फ्राई होते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। चलें देख लेते हैं। ये देखिए दूसरी तरफ से भी कितना खूबसूरत सा गोल्डन कलर आया है। कबाब फ्राई हो गए हैं। हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखें कितने ज़बरदस्त से लग रहे हैं। बहुत ही मज़ेदार ये कबाब बनकर तैयार होते हैं। अब एक कबाब मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि कितना ज़बरदस्त सा बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, बहुत ही जूसी और मज़ेदार ये कबाब बनकर तैयार होते हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगे लाइक करें, फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करें और मुझे दीजिए नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।